अगर आप गोल्ड मिनी में शॉट टम ट्रेडिंग करते हो और नहीं जानते कहाँ पर बाइंग करें, कहाँ पर सेलिंग करें और क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए, और क्या टार्गेट रहेगा तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें नमस्कार दोस्तों, मैं आनिल, आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल टेकनिकल ट्रेडिंग में बहुत स्वागत करता हूँ आज तारीक है 3 माई 2023, टाइम हो रहा है दोपहर के 12 बच के 18 मिनट, और आज दिन है वेंस्टे, फ्रेंज हमने लास्ट वीडियो में बात की थी, गोल्ड मिनी की जिसका टार्गेट अचीव हो गया है, और आपने इस लेवल्स पर ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छ अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना, ताकि आने वाली वीडियो की लेटस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे, फ्रेंज इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड कर सकता है, आज बात करेंगे गोल्ड मिनी की जिसका कॉंट्रेक्ट है जून का, गोल्ड मिनी जिसका करंट प्राइस अभी चल रहा है लगभग 60,723 रुपीज के आस-पास और इसका लेटस्ट हाई पोस्ट हुआ है 61,337 रुपे और इसका लेटस्ट लॉपोस्ट हुआ है 69 6611 रुपे, फंडामेंटल व्यू की बात की जाये तो, बढ़ती हुई ब्याजदरे और चायना की और से दिमान, जियो पॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चड़ाओ, इन सारी बातों का असर, गोल्ड मिनी के उपर देखने को मिल सकता है, इंपोटेंट स स्पोर्ट की बात की जाये तो, स्पोर्ट यानि ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस उपर की तरफ जा सकता है, पहला स्पोर्ट 69,741 रुपे, दूसरा स्पोर्ट 58,107 रुपे, और तीसरा स्पोर्ट 56,474 रुपीज के आसपास दिखाई दे रहा है, अगर प्राइस इन स्प स्पोर्ट को तोड़के निचे की तरफ ब्रेक आउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है, इस बात का ध्यान जरूर रखे, अगर ऐसा होता है तो यही स्पोर्ट बाद में रेजिस्टेंस का काम करेंगे, इम्पोर्ट स्पोर्ट बाद की जाये तो, रेजिस्टेंस यानि ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस निचे की तरफ आ सकता है, पहला रेजिस्टेंस 61,313 रुपे, दूसरा रेजिस्टेंस 62,236 रुपे, और तीसरा रेजिस्टेंस 63,479 रुपीज के आसपास दिखाई दे रहा है, अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस को तोड़ के उपर की तरफ ब्रेक आउट देता है और सस्टेन रहता है तो बजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है, इस बात का ध्यान जरूर रखे, अगर ऐसा होता है तो यही रेजिस्टेंस बाद में स्पोर्ट का काम करेंगे, तो करना क्या चाहिए आईए देखते हैं, इससे पहले, फ्रेंज आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारा सा लाइक भी जरूर कर लेना, फ्रेंज जो बा 80 रुपे और रिवाड 590 रुपे के हिसाब से रिस्क रिवाड रेश्यो दिखाई दे रहा है, अगर आप बाइंड करना चाहते हैं, तो बाइंड लेवल जो है, करन्ट प्राइस 60,723 रुपे से 982 रुपे निचे यानी 59,741 रुपीज के आस-पास बाइंड करे, टार्ग और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा 69,592 रुपे और फ्रेंड स्टॉप लॉस जरूर लगाए, बिना स्टॉप लॉस की ट्रेड करना बहुत डेंजर हो सकता है, अगर आपने टॉप लेवल पे अल्रेडी बाइ किया है, तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से 30 प्रति क्वांटिटी एवरेज करें, फ्रेंज एवरेजन करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है, और अभी मेजर ट्रेंड, पॉजिटिव, दिखाए दे रहा है इस बात का ध्यान जरूर रखे, जो सेल है उनके लिए सलाह रहेगी, सेल और के हिसाब से रिस्क रिवर्ड रेश्यो दिखाई दे रहा है, अगर आप सेलिंग करना चाहते हैं, तो सेलिंग लेवल जो है, करन्ट प्राइस, 6723 रुपे से 590 रुपे उपत, यानी 61,313 रुपे के आसपास सेलिंग करे, टार्गेट रहेगा 69,741 रुपे, अगर ये टार रहेगा 58,107 रुपीज, और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा 61,466 रुपे, और फ्रेंस स्टॉप लॉस जरूर लगाए, बिना स्टॉप लॉस की ट्रेड करना बहुत डेंजर्ज हो सकता है, अगर आपने लोर लेवल पे अल्रेडी सेल किया है, तो आपकी टोटल क्व रुपे के आसपास 30% क्वांटिटी एवरेज करे, जैसे कि हमने पहले भी बताया, अवरेजन करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है, और अभी मेजर ट्रेंड, पॉजिटिव, दिखाए दे रहा है इस बात का ध्यान जरूर रखे, ओवर 1107 रुपे और 56,474 रुपीज के आसपास देखने को मिलेंगे, फ्रेंड अगर आप इन लेवल्स पे ट्रेड करना चाहते हो तो आपके फाइनेंसियल एक्सपर्ट की राय जरूर ले, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान नहों और इस फाइनेंसियल मार्किट में सही गलत की समझ जरूर रखे, और आपके प्रॉफिट एन लॉस की जिम्मेदारी खोद ही ले, और अपना मनी मेनेजमेंट और रिस्क रिवार्ड रेशो अच्छे से मेंटन करे, अपनी ट्रेडिंग में बैक टेस्टिंग या पेपर ट्रेडिंग जरूर करे, उसके बाद ही ट्रे झाल